प्राकृती में कुछ ऐसी घटनाई होती हैं जो हम इनसानों को एकदम हैरान कर डालती हैं। कभी न देखे जाने वाला द्रिश्य अगर आखों के सामने अचानक से आए तो उसे हम अक्सर भगवान का चामतकार या भूत पिशाच का हमला समझ लिया करते हैं। मगर इनके गहराईयों में जाएं तो विज्ञान इन राजों पर से पर्दा जरूर उठाती है। तो चलिए आकाश में होने वाले तीन ऐसे द्रिश्यों के बारे में बात करते हैं जिन्हें देख लोग अपना होस चैन खो बैठे थे। चीन के सुजान शहर में लोगों ने अपनी सुदबुत तो तब खोदी जब उन्होंने आसमान में लाल रंग फैला हुआ देखा। उनकी डर के मारे सासे रुख गई थी क्यूंकि ये एक बेहत भयानक द्रिश्य था। साथ ही लोगों को किसी बड़ी आपदा के आने का डर भी सताने लगा था। आसमान में खूनी लाल रंग फैला देख कुछ लोगों ने तो यहां तक मान लिया था कि उनका अपकरीब है। पर तभी इस डर को दूर करने जो शान मेटेरोलोजिकल ब्योरों ने सामने आकर शहर के लोगों को जूटे अफ़ाउं से बचाया। और बताया कि शहर में कोहरा जादा होने के साथ बादल भी कम उचाईयों पर थे। और भी मचली पकरणे वाली कंपनी ने जाधा मचली पकरणने के लिए एक नई तखनीक अपनाई। बोट के चारों तरफ लाल र Bears लगा दी। जिस्से जाधा मचली जर्म जतरफ के तरफ आजाएं। ऐसे में इनसे निकलने वाली रेड लाइट आर्णी सिटा क्राकर आकाश की ओर जा रही थी जिस वज़ा से कभी न देखी जाने वाल अद्रिश्ट लोगों के सामने आ गया आसपास के इलाकों में भी अकाश का लाल रंग फैल चुका था पाकिस्तान के लहोर में जैनवेरी 2020 को आसमान में उर्तेस रहस में काले छले का द्रिश्ट देख लोग अपना होश भी खो बैठ रहे थे जहां इसे कुछ लोग एलियन एक्टिविटी बता रहे थे वही कई लोग इसे भूत पिसाच का हमला भी समझ रहे थे कुछ देर तक तो वो आसमान में घूमता रहा पर फिर वो थोड़े देर बाद गायब हो गया मौसम विभाग के विशेश अग्यों ने इसे किसी प्रकार की मौसमी घटना होने से भी मना कर दिया साथ ही उन्होंने दावा किया कि इस तरीके का काला चला पूरी दुनिया के कोनों में दिखाई दिया था बहुत अनुमानों के बाद ये माना गया कि गोल अकार वाले मूसे बहुत दबाव से अगर बलास्ट हो तो ऐसे रिंक्स बनते हैं शायद ये काले चले किसी आतिश बाजिया या इंडस्ट्रियल फॉल्ड के वज़े से हो सकता है आपको क्या लगता है इस बारे में दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं साल 2017 में दक्षुनी कैलिफोनिया में औरिच काउंटी के उपर आकाश में एक बहुत अजीब तरह की लाइट लोगों को देखने मिली जिसका अकार थोड़ा भयानक था और उसे दे लोग डरे भी बड़े बड़े सेलेब्रेटी भी ट्वीटर पर इसके बारे में ट्वीट कर रहे थे क्योंकि वो इसे एलियन का हमला ये डोनल्ड ट्रम्प के द्वारा की गई किसी योजना का हिस्सा समझ रहे थे साथ ही कई लोगों को ये डर भी सताने लगा था कि क्या ये इस तुनिया का अंत है पर तभी एलॉन मस्क जो कि टेसलर कंपनी के मालिक और सी यो हैं वो बताते हैं कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है उन्हीं की कंपनी स्पेसेक्स द्वारा छोड़े गए एक रॉकेट की वज़स से ये हुआ है दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल फैक्टोलोजी जीनो टो को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग गाइस